Welcome to Lily artist fabric works. ये डिज़ाइन मेरे पास पहले से ड्रॉ थी, इसलिए ड्रॉ का वीडियो नहीं है। ऐसे ही मैंने कुछ मैं इजी इजी सा ड्रॉ कर रही थी ताकि आप लोगों को बता सकूँ beginners के लिए। तो फिर मैं नहीं डाल पाई थी, मैं आज उसको बता रही हूँ इस पर सबसे पहले हम लोग राउंड ब्रश से मैं कर रही हूँ ये फ्लावर, फिर एक और फ्लावर जो कि मैं आपको फ्लैट से करके दिखाऊँगी। तो उससे क्या होगा, आपको शेड समझ आ जाएगा। मेर, मैं जो है ज़्यादातर राउंड ब्रश से करती हूँ। मैंने शुरू से देखा था कि राउंड ब्रश से मेरा अच्छा बन रहा है, तो मैंने राउंड को से करना शुरू कर दिया और मेरा हाथ उस पर सेट हो गया। वैसे आपको देखना है, आपके अकॉर्डिंग आपसे फ्लैट ब्रश से अच्छा बन रहा है तो आप फ्लैट से बनाइए, राउंड से अच्छा बन रहा है तो राउंड से बनाइए। आपके ऊपर डिपेंड करता है। जैसे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लोग होते हैं ना, डिफरेंट नेचर होता है, डिफरेंट एबिलिटी होती है, तो वैसे ही हैंड राइटिंग कैसे हमारी डिफरेंट डिफरेंट हैंड राइटिंग होती है ना, सेम तो हैंड राइटिंग नहीं होती। तो क्या मतलब पेंसिल तो हम लोग सेम ही पेंसिल यूज़ करते हैं, बाद में जाके भले ही अलग अलग ब्रांड के पेन्स वगैरह लेते हैं। तो ये क्या है कि हमारा स्टाइल क्या है, पहले आपको ये ये पता लगाना है कि आपका स्टाइल क्या है, आप कौन से ब्रश से अच्छा बनाते हैं। ठीक है, हमने पहले वो बना लिया था राउंड ब्रश से, अब मैं आपको फ्लैट ब्रश से भी करके दिखा रही हूँ। तो आपको ध्यान से देखना है, दोनों दोनों को कंपेयर कर लेना है कि आपको कौन से ब्रश से करना है। और आप अभी भी करते होंगे, आपने प्रैक्टिस वर्क किया होगा, तो आपको कौन से ब्रश से अच्छे से आ रहा है ये आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको फ्लैट ब्रश से ज़्यादा अच्छे से बनता है आपसे या राउंड ब्रश से। लेकिन इसमें कुछ है कि कुछ ब्रश यूज़ करने से आपको एडिशनल आपकी painting में की खूबसूरती बढ़ जाती है, वो मैं आपको आगे कुछ टिप्स हैं वो दूंगी और कौन कौन सा ब्रश है ये बता दूंगी, वो आपको रखना चाहिए, चाहे आप फ्लैट ब्रश यूज़ करें या राउंड। वो जो एक दो ब्रश हैं मैं आप ये बताऊंगी आपको कौन सा है और करके भी दिखाऊंगी। तो वो अगर होगा तो आपकी painting में आपको डिटेल्स डालने में बहुत ही आसानी होगी। फ्लावर हमारा पेंट हो गया है, उसके बाद हम पराग बनाएंगे। ये जो मैंने आपको ब्रश उससे बनाएंगे तो देखिए एक बार में बनता है और टेक्सचर भी इसका थोड़ा अच्छा आता है, बिल्कुल फ्लैट नहीं आता। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो कोई बात नहीं, आप सिंपल ब्रश से भी बना सकते हैं। और पराग बनाने का बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल मैंने आपको बताया है अलग अलग वीडियो में, तो आप वो सब देख के बहुत ही अलग तरीके से, अगर आप बोर हो गए हैं कि बस सिंपल ही कलर फिल कर देना बीच में आपको नहीं अच्छा लगता, तो मैंने बहुत बनाया है वीडियो उसमें बताया हुआ है, तो आप वहाँ से देख के सीख सकते हैं। ये लीफ जो है मैंने फ्लैट से बनाई, अब ये राउंड ब्रश लेंगे, इसी ब्रश से मैं अक्सर लीफ करती हूँ। आप देखिए इसके साइड साइड पे हल्का हल्का ग्रीन आपको विजिबल हो रहा होगा।
राउंड ब्रश से लीव करके दिखा रही हूँ। अभी मैं आपको फुल कंप्लीट लुक भी दिखाऊँगी डिज़ाइन का, ताकि आपको एकदम आसानी हो जाए ये देखने में कि कौन से ब्रश से ज़्यादा अच्छा बनता है। देखिए पर्पल जो है हमने पर्पल फ्लावर बनाया है फ्लैट ब्रश से और रेड फ्लावर बनाया है हमने राउंड ब्रश से। और ये कुछ डिटेल्स हैं, अब डाल देंगे। ये बिल्कुल ही इजी डिज़ाइन है और कंप्लीट होने पे आप देखेंगे कि ये बहुत ही प्यारी, खूबसूरत और क्यूट लगेगी। अपनी डिज़ाइन को और भी खूबसूरत बनाने के लिए आप ज़ीरो और वन नंबर का राउंड ब्रश ज़रूर रखा करें, ताकि आप उसमें लीव्स में नस डाल सकें, जो कि आप फ्लैट ब्रश से भी बना सकते हैं और बाद में आप नस उससे डाल लीजिए। और मैं हमेशा ही लीव्स में नस डालती हूँ। अगर आपको नस डालने नहीं आती तो आप प्रीवियस वीडियो से देख सकते हैं। पतले ब्रश से जो डंठल है और नस है, ये सारी चीज़ पतली पतली आती हैं, जो इससे हमारी जो डिज़ाइन है उसकी खूबसूरती बनी रहती है। वरना अगर आप मोटे ब्रश से बनाएंगे तो वो एकदम मोटी सी लाइन आ जाएगी, तो इसलिए डिज़ाइन अच्छी नहीं लगेगी। अब हम इसमें छोटा छोटा फ्लावर ऐड कर रहे हैं डिज़ाइन में, ताकि ये डिज़ाइन और भी अच्छी लगे। चैनल पे डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन अवेलेबल है, beginners क्लास अवेलेबल है, तो आप वहाँ से सीख सकते हैं, डिफरेंट डिज़ाइन देख के बना सकते हैं। Suit, sari, bedsheet, pillow cover और डिफरेंट टाइप की हर चीज़ पे मैंने वीडियो बनाई है। और डिफरेंट टाइप का flower, rose, daisy, daffodil, hibiscus, pansy, peony, sunflower, बहुत सारे फ्लावर मैंने अलग अलग फ्लावर की भी painting बनाई है, तो आप वहाँ से वो देख के सीख सकते हैं। कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप कौन सा ब्रश ज़्यादा यूज़ करते हैं और आपका फेवरेट फ्लावर कौन सा है। नेक्स्ट वीडियो मैं किस टॉपिक पे बनाऊँ, ये सारी चीज़ें आप कमेंट में लिख सकते हैं। जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा तो मैं बना दूँगी। जैसे कि कलर मिक्सिंग का कमेंट काफ़ी दिन पहले आया था, लेकिन मेरे दिमाग में था तो मैंने इसमें ऐड कर लिया। इसी तरह से आप अपना भी क्वेश्चन या रिक्वेस्ट जो है वो कमेंट में लिख सकते हैं, ताकि जब भी मुझे टाइम मिले तो मैं उस पर वीडियो बना दूँ और आपको आसानी से पता चल जाए। जिन लोगों को painting में इंटरेस्ट है, आपके जाने पहचाने फ्रेंड्स फैमिली में, उनके साथ मेरी वीडियोस ज़रूर शेयर करें, ताकि वो भी घर बैठे आसानी से fabric painting सीख सकें। आपको मेरे चैनल पे beginners के लिए प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जिसमें कि सारी क्लासेस हैं, क्लासेस वन टू थ्री करके, उससे आप fabric painting आसानी से सीख सकते हैं। और कलर मिक्सिंग की भी मैंने एक बार और वीडियो अलग से बनाई थी एक मिनट की, यहाँ पे है, ये आप देख सकते हैं। और ये तीनों वीडियो भी आप ज़रूर देखें।